इंडिया पोस्ट प्रमेंट बैंक अपने साथ जूरने का मौका दे रहा है जी हाँ आपने सही सुना आपको इंडिया पोस्ट प्रमेंट बैंक अपने साथ जूरने का मौका दे रहा है और इंडिया पोस्ट प्रमेंट बैंक के बिहाब पे आप बैंकिंग सर्विसेस आप ल कालना पैसे जमा करना आपको धेर सरा सर्फिस आपको इसमें मिल जाता है सुगाज महीं उंजिनियर राजा और मैं आप से सेज़ करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल को सब्सकाइब कर लिजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो स्पाई आप रोजाना प्रेस करने से यह होगा कि मैं जो पड़े नया वीडियो अपलोर करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप तक पहुंचेगा तो इस बेल के बटन को प्रेस करना आप बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा इंडिया पोस्ट प्रमेंट बैंक के साथ जोरने क सकते हैं जैसे हो गया बैंक एंपलैर रिटारट तीचर वडिटार्ड दिशवक्त सबस्ट के इसके बाद हो गया रडिवेंट आप इंडिया वाले इसके बाद इसके वाद प्रम कोम्प बाले वह het कर सकते हैं इसके बाद हो गया common service center यानि CSC वाले भी इसके लिए अप्लाइक कर सकते हैं कहने के मतलब है कि इसमें आपको इतने सारे इंपलाइर अप्लाइक कर सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में आपको यह बताऊंगा किस तरीका से आप फोर्म को खिलब करेंगे और इसको आपको जो है कहां जाके जमा करना है वो सब मैं आपको इस वीडियो में पूरा प्रोसेस देखाने वाला हूँ तो इस वीडियो को आप कमप्लिटली लास्ट अब जरूर देखिएगा अगर आप यही काम दुकान वाले के पास जाया करवाने के लिए तो आपको शिर्फ फोर्म निकाल के दोर अपया था रहा है तो आपको जो फोर्म निकाल के देगा और 30- Centrias ले लेगा तो मैं आपको जो तरीकां बता हूँगा वो तरीका से आप कीजिएगा तो फोर्म को डाउनलोर कर लिजेगा और जाके है दुकान वाले के पास से आप 10 रुपिया में निकाल के आपको जो है अच्छी तरीका से फोर्म को फिलब करना है जैसे मैं आपको इस वीडियो में step by step बताया हूँ और आपको जो है सैन मोहर करना है फोटो लगाना है सिगनेचर करना है और कहां जाके जमा करना है मैं वो सारा प्रोसेस इस वीडियो में step by step देखाया हूँ तो इस वीडियो को आप completely last तक जरूर देखेगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक अब आपको अपने साथ जूरने का मौका दे रहा है जी हां आपने सही सुना जी हां अब आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ एज बिजनिस को स्पेंडिंग आप जूर सकते हैं और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बिहाब कर सकते हैं पैसे जमा करना पैसे निकालना इस तरिके के आप नहीं करना है यहां पर रखाए आप इसको एक बात देख सकते हैं और इसको रीड कर सकते हैं यहां पर आप देख रहें कि यहां पर आपको मिलडा है कि रिटायर, बेनकर इंपुलायर, रिटायर, टिचर, टीचर, रिटायरória जो है आपको गूरर्मयक, इंपुलायर एक सर्विसे इसके लिया अप्लाय کर सकते हैं यहाँ पब देख रहे हैं कि आप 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 देख रहे हैं कि आप जो है कि आना एक चोड वाले मिटकल एक चोड糖 यह इसके लिए अप्लाइक कर सकते हैं इसके साथ कि यहां पे आप देख रहे हैं कि आप एप कर सकते हां यहां पे प्लाए कर सकते हैं फोर्म फिलब करने के लिए आपको यहां पर एक option मिलडा हुआ click here यहां download application form आप इस पर click करेंगे जैसे इस पर click करते हैं तो आपके सामने में यह form जो है open होके आ जाता है यह form को आप एक वार अच्छी तरीका से यहां पर देख लेजिए इसका link आपको video के description part में भी मिल इस फोर्म को आपको है print out निकाल के इसको जो है आपको English में form को भरना है तो सबसे पहले यहां पर आपको नाम भरना है वह English में भरना और इसने जो कॉलम दिये हुए है वह सारे कॉलम भरना है इसका यहां पर अपना contact number देंगे यहां पर address देंगे यहां पर city और district डालेंग अगर आपके पास pen card number नहीं है तो आप यहां पर देख रहे हैं कि form 60 यहां पर नीचे यहां पर दे रखा है यहां पर form 60 यहां पर देखे form number 60 तो यह आपको प्लब करना है लेकिने अगर आपके पास pen card है तो यहां पर अपना pen card number डालेंगे यहां पर आपना email id डालेंगे औ और यह जो आपको देख रहे हैं खंदे खंदे बने हुए हैं तो इसमें आपको अराम से भरना है वो भी इंग्लिस में. यहां पर अपना लाठि ट्यूट और लोगेट डलना है तो लेटि ट्यूट झीकालने के लिए आपको इस पेच पर आना पर एगा इसका लिंक भी आप यहां पर लंगी टूट आ चुका है यहां पर जो करसर है आपका जहां भी स्वब रहा है तो इस तरीका से आपको करसर के इस तरीका से किलिक कीज़ेगा तो यहां पर जो देखिए यह जो है आपको यहां पर आ चुका है तो आपका प्लेस जहां भी हो इस तरीके से आप जो म है आपको कुला अपर डालना है यहां पर शीके डॉन्ट रप्लेंबर सफ और यहां पर आपको नाब कर देना है और यहां पर जो है आपको जो है क्ण से छूज böण शुच दाना है यहां पर आपको स्केइंगर क नाम दालेंगे जो बिद भांश का है यहाँ पे i f e s c q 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 और यहां पर आपको signature कर देना है इसके बाद यहां पर आने के बाद यहां पर आपको फोटो को इसमें जो है आपको चीपका देना है रखलगा देना है और यहां पर नीचे से ऊपर तक आपको जो है signature करना है अधा जो आपको नीचे और अधा जो फौटो पर आपको signature कर लेना है यह form को फिलप करने के बाद आपको यह form को जमार करना होगा इंडिया पॉस्ट प्रमेंट बेंग के तो आपके अगल वगल में कह यहां पर है उसको देखने के लिए यहां पह देखिए किलिक के बांच यह इस पर करना है किसे इसपर कुलिक करते हैं तो आपके अगल बहुत इंडिया पोस्ट प्रिमेंट बेंक जो भी ब्रांच है वह आपको यहां पर नीचे इसमें सो कर देगा अगर आपको इस तरीका से पोस्ट पर्मेंट ब्वेंट के ब्रांच वह i müssen sex नहीं होता है तो आप कただ प्रेंगे और यहां पे अपने यह भी स्ट कनाम डाल देंगे जैसे मिई यहां पर डाल देता हूं कि यहाँ पर देखिए यहां पर अपने NE idée को जमा करना है यहां पर देखे कि आपको जो है आप ब्रांच आ गया है और इसकी जो है इमेल आईडी यहां पर आ गया है आपको जो है इस फोर्म के साथ जो है अपनी आईडी और एड्रेस प्रूफ को लगा के आपको जो है इसी जो है आपको एड्रेस पर जाके जमा कर दे हैं और आपको जो है इसमें हर एक service पर आपको commission मिलता है इस तरीका से गज जो है आप बहुत ही easy तरीका से यह forum को develop करेंगे इसके बाद जो है आप अपने branch को इसमें select कर लेंगे कि का अगल बगल कौन कहां branch है इसके पर जाएंगे आपने फोर्म को अच्छी तरीका से फिलब करने के बाद जाके आपको इस अड्रेश पर जाके आपको जमा कर देना है एक्प्रूबल मिलने पर जो है आप जो है इस services का आप जो लाब उठा सकते हैं आप तो आप समझी गए होंगे किस तरीका से इंडिया post payment bank के लिए कैसे form को fill up करेंगे और आपको जो है कहाँ पर जाके जमा करना है वो सब आप इस वीडियो में step by step सिखी लिया होगा so I hope कि ये वीडियो को काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए अपने फ्रेंग के साथ सेयर करिए अगर आपके दिल में को question हो तो नीचे comment box में जाके comment करके पूस सकते हैं